नमश्कार दोस्तो इन्फराटोस के बहुती फ्रेसे एपिसोड में आपका स्वागत है तो चलिए शुरू करते हैं पहली खबर की शुरुआत करते हैं राजिस्थान से जो आप दोस्तो एरिजियस टूरिजम को परमोल करने के लिए रास्थां गर्मेंट के दौरा 24 क्रोड स्पेंट किया जाएंगे और अलग-अलग रिजियस साइट्स को लेकर ये अमांट सेंक्शन भी कर दी गई है तो इस तरह के एरियास में पैसे खर्चे जाएंगे गंगा मता टेंपल श्री ठाकुजी टेंपल कोटा घटवेश्वर महादिब टेंपल इस तरह के जो अलग- के ब्यूटिफिकेशन और रेनोवेशन की उपर स्पेंट किये जाएंगे अगली दोस्त अब डेटिंग अलकर आई है यूएस बेस सेल में कर इंटरनेशनल बैटरी कंपनी से रिलेटर जीनो ने हमारे देश में उनकी एक गीगा फैक्टरी की अनॉस्मेंट कर दी है और कर लैंट, प्लांट, मशिनरी, बिल्डिंग, सब एरियस में इस कंपनी के दौरा इंवेस्मेंट की जाएगी और अभी इस कंपनी ने करनाटका गवर्मेंट के पास 100 एकोर्स अफ लैंड अलोड करने के लिए प्रपोजल भेड दिया है जो इन्होंने धेवन हली के IT इनिवे है कि भारत को 150 गीगावार्ट की जुरुत पड़ेगी जबकि अभी हमारे देश में जस्ट 1.5 गीगावार्ड की अगली दोस्ट देट निकल करा रही है हमारे देश की बिगेस्ट एयरलाइन इंडिगो से रिलेटर जिन्होंने एविशन इंडस्ट्री का आज सबसे दोनों में ये कमपनी हमारे देश की लेडिंग कमपनी है और अब जो 500 एरकावार्ड की जाएंगे ये ये एरबस से परक्योर की जाएंगे जोकि एक योरपिन मल्टीन नैशनल अरोसपेट जैक है और कहाँ सा जारेंगे ये पूरी की पूरी फलीट एयरबस 320 फैमिली के ज इंडी गो सभी एरकास की डिलीवरी ले लेगा लेकि दोस्तों यहां से ये शो होता है कि हमारी जो एविशन इंडस्टी है वो कितनी तेरी से बढ़ रही है क्योंकि इतनी बड़े स्केल पर किसी भी कंट्री या फिर किसी भी कंपनी ने एरकास और किये नहीं है इससे पहले इंडिया ने 470 एरकास और किये थे और वो भी एवियसन इंडस्टी की आज तक की सबसे बड़ी डील थी जो इंडिया नहीं क्रेट की थी और अगेन उससे बड़ी डील क्रेट की गई है और वो भी भारत के दौर्ट की गई है अगली दोस्त अब डेनिंग लगरा रही है इसदे इखिये बिलिडिंग से जाम प्रोग्राम एक यह इस वर्ल्डवाइड कंट्रीज को इसदे एक ग्रीया में करता है कि में आपोपरा जो कि स्कुमीर से चार्डेम्य करें शोक्र जो चेती इस में अभी इंडिया पूरी दुनिया में लेड कर रहा है क्योंकि करेंडली USGBC के एक कोडिंग 150 LEAD 0 certified projects अनाउस किया चुके हैं जिसमें से 73 तो इंडिया के ही हैं जो कि around 45% होता है 47 US के हैं जो 30% के आसपास है जबकि 15 प्रिजट्स चायना के है जो के almost 10% होता है तो यहां से आप देख सकते हैं हमारी government के दवरा 2070 को लेकर जो net zero carbon mission का target set किया गया है उसको लेकर हम अच्छे कासे धंक से progress कर रहे हैं अगले दोस्तों अबडेटिन का लगरारी है High Spiral Corridor से रिलिड़र जो आप प्रतोसो रेल विकास निगम लिम्टिट के दवरा अभी High Spiral Corridor के future को लेकर एक statement दी गई है और इस statement के according अगले 5-10 सालों के अंदर अंदर हमारे दिश में High Spiral Corridor के कई सारे roads के उपर काम start होता हुआ देखने को मिलेगा तो सो फिलाल जैसे के अब जानती है कि मुंबई एहमताबाद High Spiral Corridor के उपर काम हो रहा है तो कि अरुड़ी डीले चल रहा है सिमिलरली दिल्ली, मुंबई, चेन्नेई और कुलकाता इनको High Spiral Rail से connect करने के लिए हमारी Railways के दोरा Diamond Quadrilateral Plant सामने रखा गया है इसको Golden Quadrilateral से Confuse मत कीजेगा वो Roads और Railways के लिए है, जबकि ये High Spiral के लिए है इस प्लान के अंतरगत हमारे दिखी इन 4 Megasities को High Spiral Rail से connect किया जाएगा और तो ये Corridor एक टाइप के Quadrilateral होंगे क्योंकि इसके 4 Sides Corridor होंगे जबकि 2 Diagonal Corridor होंगे Side में जो Lines वाले Corridor होंगे वो ऐसा नहीं है कि एक बार महीं बना दिये जाएंगे बिसकली वो भी Parts में बनकर टियार होंगे अगर हम New Delhi को Mumbai से connect करने का example लें तो इसके अंतरगत सबसे पहले एहमदबाद से Mumbai के बीच में Corridor बनेगा जो कि बन रहा है और फिर New Delhi से एहमदबाद के बीच में Corridor बनेगा ऐसे ही में ये एक Side Complete होगी इसी तरह चारो सुटिस में भी Multiple Corridors बनेगे अभी कहाँ सजा रहा है कि चारो की चारो सुटिस को लिंक करने को लेकर जितने भी Roots बनाए जाने है सब की feasibility report conduct कर ली गई है financing models भी बन करती यार हो गई है और अगले पांस से दस सालों के अंदर-अंदर इनके ओपर काम साड़ हो जाएगा और अगर बसमें आपको अपनी opinion दो तो मैं भी यही चाहता हूँ कि अगले पांस से दस सालों के अंदर-अंदर-इनके ओपर रैनो निसान से लिड़र जिनों ने हाइदराबाद में उनका एक और नियू टेक सेंटर ओपन कर दिया है और इसके थ्रूँ वो उनके जो टेकनोलोजी से लिड़र इनिशेटिव्स हैं उनके ओपर काफी प्रोग्रेसिवली काम कर पाएंगे तो सो रैनो फ्रांस की कंपनी है जबकि निसान एक जैपनिश कंपनी है लेकिन बिजनस परपस के लिए इन्होंने एक अलाइंस फॉर्म कर रखा है और कई सारी कंट्रिस में ये अलाइंस में में मिलकर ही काम कर रहे है और इंडिया में काम करेंगे वो start-ups जो की automotive sector में काम करते हैं उन में innovation को promote करने के लिए इन्होंने टी-hub के साथ में partnership भी announce की है जिसके अंदर अगर टी-hub और ये joint venture दोनों मिलकर एक innovation प्रोग्राम भी run करेंगे जो कि specific startups के लिए होगा पढ़ेंगे दोस्तों के लिए अपडेट की हुआ करेगी तो सो अक्तूबर 2020 से पहले हमारे देश में आइफोन के production almost negligible थी लेकिन पिले scheme के चलते हमने देखा है कि overall जो आइफोन के production है हो हमारे देश में काफी तेजी से बड़ी है अभी के समय में overall आइफोन production में भारत का share 7% के आसपास है अगले financial year में ये 18% तक पहुँच जाएगा जो कि काफी बड़ा जंप होगा उस रिपोर्ड में mention भी किया गया है कि ये उन्होंने minimum mark बता है अगर apple के और vendors हमारे देश में उनकी manufacturing नाड़ को setup करते हैं तो ये share और भी ज्यादा manufacturing करें जो कि अलुड़ी वो कह रहा है तो इनका शेर डेफिनेटली इंक्रीस तो हो गई होगा और यसा सो मैं आपको बता दूं कि apple ने उनके vendors को कह भी दिया है कि वो इंडिया में आकर उनकी manufacturing करें पर क्योंकि आप जैसा कि आप जानती है कि हमारी इंडियन टारगेट है वो कप्लेट हो ही नहीं पाएंगे आज कि दोस्तो लास्ट अप्डे निकल करा रही है कि यह डेटा सेंटर से रिलेटर जहां पर दोस्तो इंडियन कंपनी वैबवर्क्स और American Company Iron Mountain दोनों मिलकर हमार देश में एक बड़े स्केल का डेटर सेंटर सेट अप करेंगे और 1400 क्योड़ पी स्केल इवेसमन इसके ओपर की जाएगी तोस्तो वैबवर्क्स का यह हमार देश में सेवन्थ सेंटर होगा जो कि नवी मुमई में बनकर तियार हो और क्योंकि अब इसको लेकर अरॉंस्मेंट भी हो चुकी है तो 2025 तक यह बनकर तियार हो जाएगा तो सो आज की वीडियो में बस इतना ही अगर आप अपनी तरफ के अपडेट सम्मिल करना चाहते हैं तो डिस्किप्शन में दिएगे लिंक पर क्लिक करके सम्मिल कर सकते है और अगर आज की वीडियो पसंद आई हो तो वीडियो को लाइक करें चैनल को सब्सक्राइब करें धन्याफ का वीडियो को दिखने के लिए